कर द değill mind European canatopon your vo traffic तो पांज इस वीडियो में हम बात करने वाले यह कॉन्फडे कर सकते हैं जिन T बात्य इंपनीड कर सकते सक्ते हैं शूकर आशे सब्सक्राइब के कर सकते हैं तो इस वीडियो में हम देखेंगे देखने को राउटर में कैसे करते हैं यह हमारा router है और यह हमारे PC हैं दो सो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं यह router बन है तो router पर जाते हैं सबसे पहले गराउटर पर हम क्या करेंगे सबसे पहले तो router के इस पोर्ट को हम अपकरेंगे जो फास्ट इतरनेट 0-0 जिस से हमारा स्विच कनेक्ट है तो पहले इस पोर्ट को अपकरेंगा और इसमें आई-पी असाइन करेंगे क्योंकि वाई-डिफॉल्ट राउटर में जितने भी पॉर्ट होते हैं सारे सुट डाउन होते हैं तो हमें इनको अप करने के लिए नो सट करना होगा ठीक अधर चलते हैं राउटर बन पे और यहां पर कमांड चलाएंगे इसे किया हमने नो सट नो सट मेंस नो सट डाउन और आई-पी अड्रेस 192.168.1.225.255.255.0 तो यह हमने आई-पी असाइन कर दिया 192.168.1.255.255.255.0 क्योंकि यहां पर हम जो नेटवर्क चलाने वाले हैं 192.168.1.0 तो यह वाला नेटवर्क चलाने वाले हैं यह नेटवर्क आईडिया है और तो राउटर बन पे हमने यह आई-पी असाइन कर दिया है ठीक इसे नो सट भी कर दिया है अब वहां से होते हैं एक्जिट फिर से कॉन्फिक मोड पर जाते हैं और यह कमांड का भी याद रखना है किस मोड पर चलते हैं ठीक है तो अब हम जो दिएसेपी कि कमांड चलाएंगे वह क्овал पर चलाएंगे तो यहां पर हमें लिखना है आई-पी डिए-सची-बी पूल तो हम यहां पर क्या करते हैं एक पूल बनाते हैं पूल लाइक का गृरओअ त्षिक हैं तो यहां पहा बनाते हैं और पूल का नाम IP-CAP-POOL और पूल का नाम हमने रख़ दिया typnp रख ठिक है तो फूल का नाम हमने एनिपिद रख़ दिया और करते हैं एंटर फिर अब हमें देना है नेटवर्क बनलब नेटवर्क आईडी तो नेटवर आईडी वन नांटेत तो 1.0.255.255.255.0 यह उसका सबनेटमार्क है और यह है नेटवर्क आइडी ठीक है तो अभी यह नेटवर्क आइडी है तो इसमें कितने होस्ट लग सकते हैं जीरो से लेके 255 मतलब यह तीन तो नेटवर्क के ओक्टेट हो गए यहां से हमने देख लिया और यह हमारे क्या है ह यह एक ओक्टेट में हम मिनमाम और मैक्समाम वैल्यू कितनी असान कर सकते हैं हमने आईप आड्रेस के सीरीज में देखा था अगर आप वही तक आपने वह नहीं देखा है तो उसे देख लेगा तो यह वीडियो और भी अच्छा समझ में आएगा तो जीरो से लेके 255 तक ह हम वैल्यू असान कर सकते हैं एक ओक्टेट में तो जीरो 255 कितना हो गया मारा 256 टोटल कितना हो गया 256 अब 256 में से हम जो दो आईपी यूज नहीं करते हैं तो उन दो आईपी को हटा दो नेटवर्क अन ब्रॉटकर मिला 254 होस्ट लग सकते हैं ठीक है तो यह इसकी पूल जो है अगर यहां पर जैसे अगर मेरे यहां पर दो PC है ठीक है PC1 और PC2 तो ऐसे कितने PC हो सकते हैं जिनको यह पूल आईपी असायन कर सकता है सिर्फ 254 ठीक है क्योंकि हमने पूल में यह नेटवर्क आईडी इतनी दे रखके जिसमें 254 होस्ट लग सकते हैं तो यह ठीक है अब आगे जो कमांड है वो है यह तो होगी इसकी नेटवर्क आईडी अब हमें PC को क्या देना होता है IP परामीटर में एक IP अड्रेस और उसका डिफॉल्ट गेटवे और सबनेट मार्क्स है कि नहीं तो हमने IP अड्रेस और सबनेट मार्क्स तो दे दिया कि यह तेर्स थे यहाँ पे आईपी दे रखा है, राउटर के, इस जितने भी PC अच समय होगा, उनका टिफॉल्ट गेट भी यह होगा तो फिर चलते हैं राउटर पे-अपर एहाँ पर कर थे हैं कि डिफॉल्ट राउटर होगा है बेसिकली हाँ पर कमांड कौन से दे डिफॉल्ट राउटर ठीक है तो डिफॉल्ट राउटर में उसके फास्ट अतरनेट की आईपी डालते हैं 192.161.1 यही मैंने आईपी असाइन किया था वहां पर फास्ट अतरनेट पर करते हैं अब चलते हैं पीसी पे तो उससे पहले हम वायर सार्क ओपिन कर लेते हैं पैकेट को कैप्चर करके देखेंगे सारा कैप्चरिंग जब गया है यहां पर पैकेट कैप्चरिंग होने लगा है तो अब हम चलते हैं PC बन पे PC बन से क्या करेंगे IP की request करेंगे DSCP server से तो PC बन के लिए command क्या होगा IP DSCP ठीक है ये command होगे IP DSCP जैसी चलाते है ये DORA process करना start कर देगा ठीक है ये DORA process देख रहे हूँ तो अब इसको IP assign होगा कौन सा होगा 192, 168, 1.2 prefix lens कितना है 24 और इसका gateway कितना है 192, 168, 1.1 तो चैक करने के लिए हम command चलाएंगे so so IP all so IP all करेंगे तो हमें इसका PC बन है और ये इसका IP है और ये इसका prefix lens है अगर ये prefix lens है subnet marks कितना होगा 255.255.255.0 और इस PC का gateway कौन सा है 192, 168, 1.1 mac इस PC का ये है और DNS server की ये IP है ठीक है तो इस PC ने ये DSCP से IP send कर लिया है अब थोड़ा packet पे चलते हैं वाइसर्क में और देखते हैं तो जैसे मैंने बोला था सबसे पहले door up process होगा तो client का करेगा discover करेगा तो client है यहाँ पे क्या भीज़ा है यहाँ पे discover message भीज़ा है DSCP discover और एक चीज और है कि जो DSCP मतलब ये request आता है ये UDP protocol यूज करता है कौन सा करता है UDP protocol देखो ये लखा है User Datagram Protocol जो transport layer पे ये UDP protocol को यूज करता है DSCP अब यहाँ पे देख लो मैंने बोला जब client request करेगा तो उसका put number कितना होगा 68 और जब server उसका reply करेगा मतलब destination होगा put जो कितना होगा 67 ठीक है तो source put हमारा 68 है और destination 67 है यह जो की server जब reply करेगा तो destination हमें 67 ही लगाना होगा ठीक है तो अब यह source IP यह हमारी 0.0 और destination क्या है broadcast मैंने बोलता broadcast IP होगा यहाँ पे mac भी देख लो source mac किसका है खुझका अपने PC का है और destination mac क्या है broadcast वाला mac क्योंकि discover हमें सब broadcast जाता है यह part 1 में हमने discuss किया था कि discover जो message होगा वो क्या जाएगा broadcast में जाएगा ठीक है अब यहाँ पे discover के बाद क्या है मेरा offer फिर offer क्या होगा मेरा unicast होगा offer क्या होगा मेरा unicast होगा क्योंकि यहाँ पे सब के पास IP भी है और mac भी है दोनो mac भी है destination mac and source mac तो यह packet क्या होगा हमारा unicast होगा तो यह सारा हम part 1 में discuss किया था discover बाद कास्ट आएगा और offer मेरा unicast आएगा request है फिर acknowledgement है ठीक है तो यह सारा हम scene देख चुके है तो यह तो basic configuration थी dscp की अब थोड़ा आंगे और देखते है अब एक command होती है जैसे अगर एक situation आ थी जैसे मैं चाहता हूँ कि जैसे अब मैंने इस PC 1 से request किया था IP के लिए तो इसको कौन सी IP assign होगा था 192 1.2 अभी मैं चाहता हूँ कि मतलब यह जो dscp server IP assign कर रहा है यह जो पूल में से IP दे रहा है किसी के request आते जैसे कोई discover करता है तो वो उसको जो IP दे रहा है वो 1.2 से ना देखे वो दे 101 से मतलब 100 तक में reserve करना चाहता हूँ एक site से यही मालो के dscp server में 2 से लेके 100 तक reserve करना चाहता हूँ और अगर जब कोई discover करे कोई भी PC PC1 या PC2 या कोई भी मतलब device जिसे IP के requirement है उस dscp server से तो वो IP कहां से assign करे उसे 192.168.101 से तो यह सब करने के लिए हम करेंगे excluded तो उसके लिए भी क्या कर सकते हैं फिर command चलेगी अब यह command कहां पर चलेगी मेरी configuration mode पर हमें exit होना पड़ेग dscp config से हमें आना पड़ेगा configuration mode पर यहां पर चलाना होगा IP dscp और excluded address अब excluded address मैं कहां से करना चाहता हूं 192.168.1.2 से लेकर 192.168.1.100 तक यहां से यह मेरी start IP और यह मेरी end IP मतलब यह IP किसी की अगर किसी कोई भी discover करे उसको IP तुम्हें assign नहीं करना है यह मैं dscp server को बता रहा हूं इस command के दुरू ठीक है क्या करूंगा IP dscp इंटर किया इसने दोरा प्रोसेस स्टार्ट कर दिया क्योंकि dscp दोरा प्रोसेस पर काम करता है ठीक है तो अब इसको IP कौन सा sign हो है 192.168.101 जिसका prefix line 24 है और gateway क्या है 192.168.1.1 ठीक है अब इसने कौन सी IP sign नहीं दिया इसे थ्री बाला देना चाहिता बैट से नहीं दिया क्यूंकि हमने उस पर dscp server को बता रखा है कि तुम्हें यह 1.2 से लेगे 1.100 तक किसी को भी आईपे असान नहीं करना है कोई भी discover करे ठीक है तो अगर हमें वैसे भी देखना है तो करेंगे so so ip all so ip all करते ही हमें दिख जाएगा यह इसका ip address है यह prefix length है यह gateway है और यह PC का mac है dns server ठीक है तो यह तहाँ excluded की command अब एक होता है मेरा lease time dscp में एक lease time होता है lease time क्या होता है जैसे अभी इस PC को ip assign है 192.168.1.2 और इस PC को ip assign है 192.168.1.101 अब मैं चाहता हूं कि कुछ दिन बाद ठीक है कुछ दिन बाद जो इस PC1 को ip assign है वो हटके कोई और ip assign हो जाए और जो PC1 को है वो किसी और PC को assign हो जाए ठीक है तो हम उसको क्या करेंगे lease time यह basically उसमें चलता है DSCP I DSCP configuration के अंदर चलेगा तो फिर में जाना होगा pool के अंदर DSCP pool और pool का नाम में रख्या था NP अब यहां पर चलेगी lease time के क्योंकि हम किसको बता रहे है पूल को बता रहे हैं ठीक है तो लीस का देखेंगे question mark लगाएंगे तो देखो यहां पर days में देखा रहे जीरो टू 365 365 मतलब इतने दिन बाद क्या कर दे वह आई-पी को change होता रहे हमारे जो भी client मतलब जिनको हमने आई-पी प्रोवाइट कर रखा है इन finite भी होता है कि मतलब कभी भी ना करें ठीक है तो अगर मैं 2 कर दूँगा तो दो दिन बाद इनकी आई-पी चेंज हो जाएगी ठीक है तो यह थो लीस की command अब जैसे अगर इस PC को आई-पी मतलब यहाँ पे assign है 192.168.1.2 अगर यह फिर से DSCP के request करेगा तो इसे वह हटके 2 से हटके फिर से क्या मिलेगी 102 क्योंकि 101 यहाँ पे assign है तो यहाँ पे क्या होगा 102 तो उसके लिए हम command क्या चलाएंगे release और renew के लिए विसके लिए अगर हम computer पे चलाएंगे तो command ह होगा जैसे अगर मैं windows plus R करके cmd को open करता हूं ठीक है तो यह हमारे computer का cmd है अगर मैं यहाँ पे चलाएंगा ip config release ठीक है क्या है release ip config release तो ip हमारी release हो जाएगी ip हमारी release हो गई और renew का रहने के लिए हम क्या करेंगे फिर से यहीं कराएंगे renew ठीक है ip config renew तो यह फिर से ip की request करेगा dhcp server से अब यह तो मतलब यह real का practical है serial में ऐसी command चलती है ip config slash release और slash renew लेकिन जो gns3 है इसके PC में कुछ अलग command चलती है इसकी command क्या होती ip अगर मैं ip config release करना चाहता हूं मतलब हटाना चाहता हूं तो क्या करूंगा ip dhcp-x तो इसने release कर दिया command check करने के लिए so ip all किया तो देखो सबसे जो इसको ip assign थी वो हट गई है ठीक है अब renew करने के लिए कौन सी command होती है ip dhcp-r जैसी करेंगे यह फिर से dhcp-r स्टार्ट करेगा और अब इसको जो ip assign होने चाहिए 192.168.1.102 देखो यह ip assign हो है ठीक है यह prefix length है और यह gateway है ठीक है तो यह था थोड़ा advance और अगर मेरे को फिर से dhcp-server पर चलते हैं ठीक है तो क्या करेंगे clear clear ip dhcp-pool और पूल का नाम पूल का नाम हमारा कह था np और subnet मतलब जो इसमें हमने network id दिया था 192.168.1.0 और करना है enter ठीक है तो यह refresh करने की command होती है अब अगर मुझे check करना है महलो dhcp-server पर हूं मैं अब मुझे यह check करना है जो भी मेरे क्लाइन्ट है जो भी मेरे क्लाइन्ट है जिनको मैंने ip assign कर रखा है ip parameter दे रखा है तो कौन-कौन सी ip मैंने दी है ठीक है अभी मैं router अपने server पर बैटा हूं अब मैं check करना चाहता हूं कि मैंने कौन-कौन से ip release की है अभी तक हमने provide के है तो उसका command क्या होगा so ip dhcp और dhcp के बाद winding इंटर करेंगे तो देखो उसने हमें बता दिया कि ip address हमने कौन सा अभी release की है 192.168.1.101.102 यह mac है user के ठीक है तो यह सारा मतलब यहां पर scene दिख रहा है so ip dhcp winding तो यह तो था dhcp की configuration अगर आपको यह सारी dhcp की configuration की command चाहिए है तो आप मुझे comment में mail कर सकते हैं तो मैं अगर आप mail करेंगे तो मैं आपको dhcp के configuration की जितनी भी command है मैं आपके mail पर आपको send कर दूँगा ठीक है तो मिलते हैं next video में तब तक के लिए नमस्कार and bye